प्रेमचंद, जीवन परिचय। मुंशी प्रेमचंद हिंदी और उर्दू के एक महान उपन्यासकार और साहित्यकार थे। वे महानतम लेखकों में से एक हैं। इनका मूल नाम धनपत राय श्रीवास्तव था। ये नवाब राय के नाम से भी जाने जाते हैं। उपन्यास के क्षेत्र में उनके योगदान को देखकर बंगाल के विख्यात उपन्यासकार शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने उन्हें उपन्यास सम्राट कहकर संबोधित किया था। प्रेमचंद ने हिंदी कहानी और उपन्यास की ऐसी परंपरा का विकास किया, जिसने पूरे साहित्य का मार्गदर्शन किया। एक पूरी पीढ़ी को गहराई तक प्रभावित कर प्रेमचंद ने साहित्य की यथार्थवादी परंपरा की नींव रखी। उनका लेखन हिंदी साहित्य की एक ऐसी विरासत है, जिसके बिना हिंदी के विकास का अध्ययन अधूरा होगा। वे एक सचेत नागरिक, संवेदनशील लेखक, कुशल वक्ता तथा सुधी संपादक थे। बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में जब हिंदी में तकनीकी सुविधाओं का अभाव था, तब इनका योगदान अतुलनीय रहा। उनका जन्म 31 जुलाई 1880 को वाराणसी के निकट लमही गाँव में हुआ था। उनकी माता का नाम आनंदी देवी तथा पिता मुंशी अजायब राय लमही में डाक मुंशी थे। उनकी शिक्षा का आरंभ उर्दू और फारसी से हुआ। पढ़ने का शौक उन्हें बचपन से ही लग गया। तेरह साल की उम्र में उन्होंने तिलिस्मे होशरुबा पढ़ लिया। मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद वे स्थानीय विद्यालय में शिक्षक नियुक्त हो गए। नौकरी के साथ ही उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी। अंग्रेज़ी, दर्शन, फारसी और इतिहास के विषय को लेकर इन्होंने इंटर और बीए पास किया। बीए पास करने के बाद ये शिक्षा विभाग में इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्त हुए। बाल्यावस्था में माता पिता का देहावसान हो जाने के कारण उनका प्रारंभिक जीवन संघर्षमय रहा। उनका पहला विवाह उन दिनों की परंपरा अनुसार पंद्रह साल की उम्र में हुआ, जो असफल रहा। वे आर्य समाज से प्रभावित थे, जो उस समय का बहुत बड़ा धार्मिक और सामाजिक आंदोलन था। उन्होंने विधवा विवाह का समर्थन किया और दूसरा विवाह बाल विधवा शिवरानी देवी से किया। उनकी तीन संतानें हुई, श्रीपत राय, अमृत राय और कमला देवी श्रीवास्तव। 1910 में उनकी रचना सोजे वतन के लिए उन पर जनता को भड़काने का आरोप लगा। सोजे वतन की सभी प्रतियाँ जब्त कर नष्ट कर दी गईं। कलेक्टर ने नवाब राय को हिदायत दी कि अब वे कुछ भी नहीं लिखेंगे, यदि लिखा तो जेल भेज दिया जाएगा। इस समय तक वे धनपत राय के नाम से लिखते थे। उनके अजीज दोस्त मुंशी दयानारायण निगम ने उन्हें प्रेमचंद नाम से लिखने की सलाह दी।
इसके बाद वे प्रेमचंद के नाम से ही लिखने लगे। उन्होंने आरंभिक लेखन जमाना पत्रिका में किया। जीवन के अंतिम दिनों में वे गंभीर रूप से बीमार पड़े। उनका उपन्यास मंगलसूत्र पूरा नहीं हो सका। लंबी बीमारी के बाद 8 अक्टूबर 1936 को उनका निधन हो गया। उनका अंतिम उपन्यास मंगलसूत्र उनके पुत्र ने पूरा किया। तो ये था हमारे महान उपन्यासकार, कहानीकार प्रेमचंद जी का संक्षिप्त जीवन परिचय। इसी सीरीज में मुंशी प्रेमचंद जी की रचित एक अद्भुत रचना और अनोखी कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। और अगर आपको आज का परिचय प्रभावित लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।